चलिए क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्या है, प्रोग्रेशन का क्वेश्चन है। If H one H two up to H twenty are twenty harmonic mean between two and three, then H one plus two upon H one minus two plus H twenty plus three upon H twenty minus three. देखिए harmonic मीन पे बेस्ड क्वेश्चन है, किस ढंग से करना है, क्या शॉर्ट ट्रिक्स हो सकती है वो बताता हूँ। पहले क्वेश्चन समझिए, कभी भी कोई क्वेश्चन करें तो पहले उसकी अंडरस्टैंडिंग जरूरी है कि टू और थ्री के बीच में आपको ट्वेंटी harmonic मीन इंसर्ट करने थे। इसमें H1 और H20 की वैल्यू आपको इस रिजल्ट में पुट करनी थी। अब देखिए समझिएगा इसके क्या-क्या तरीके हो सकते हैं और क्या टेक्निक हो सकती है, वो सारी बातें मैं अभी आपके साथ डिस्कस करता हूँ। तो सबसे पहले बात की जाए कि इसको आप एचपी के लिए आप फॉर्मूले ना पढ़ें, एपी कन्वर्ट कर लें। तो अगर आप एपी कन्वर्ट करेंगे तो one by two, one by H one, one by H two, up to one by H twenty comma one by three, ऐसा कर सकते थे। अब इससे आप डी निकाल सकते हैं कैसे, last term equal to A plus N minus one into D. Last term is one by three, this is one by two plus, अगर मैं आपसे पूछूं कि नंबर ऑफ टर्म कितने हैं तो ट्वेंटी मीन है और दो आगे पीछे के यानी ट्वेंटी टू टर्म है। तो इसका मतलब one by three minus one by two equal to twenty one D, या आप ऐसा भी बोल सकते हैं D equal to minus one by six into twenty one. ये डी का वैल्यू आ गया, या डी का वैल्यू हम बोल सकते हैं minus one upon one twenty six. अब देखिए दो तरीके हो सकते हैं। अब क्या, नंबर वन कि वन अपॉन एच वन जो है वो होगा one by two plus D के, and similarly one by H twenty होगा ए प्लस मतलब one by two plus twenty D के। अब मैं डी की वैल्यू रख के सॉल्व करूं, वैसे निकालूं। एक अप्रोच तो ये हो सकती है, एक अप्रोच और हो सकती है सिंपल कि हम क्यों ना, हमें ये पता है कि वन बाय एच वन जो है वो होगा one by two plus one by two plus D के, और ऐसे ही वन बाय एच ट्वेंटी जो है वो one by three minus D के। क्यों? क्योंकि ये एक तरह से लास्ट टर्म में से अगर डी माइनस कर दोगे तो ये वाला टर्म मिलेगा, और फर्स्ट टर्म में डी ऐड कर दोगे तो ये तो ये भी एक सिंपल तरीका हो सकता है, हम कॉम्प्लिकेटेड कैलकुलेशन से बच जाएंगे। अब इसे वन बाय एच वन बनाना आसान है, एच वन का डिवाइड कर दो तो one upon two by H one upon one minus two by H one plus one plus three upon S twenty plus one minus three by S twenty. और ये जो हमने वैल्यू निकाली है इन वैल्यू को मैं पुट कर रहा हूँ, तो ये इतना पोर्शन रब कर रहा हूँ। डी की वैल्यू हो सकता लगे तो डी की वैल्यू यहाँ लिख के रख देते हैं, minus one upon one twenty six ये रख के छोड़ देते हैं। अब देखिए क्या होगा, आपने जो जो रिजल्ट निकाले, अब आप वन बाय एच वन की वैल्यू रखोगे तो one plus two into one by two plus D upon one minus two into one by two plus D, ऐसे ही लिखते हैं, plus one plus three into One by three minus D, ये कैंसिल हो जाएगा, ये भी फायदा मिलेगा, one minus three into one upon three minus D. Open करिए, टू से टू कैंसिल, तो वन प्लस वन, तो ये हो गया। देखो ऐसा, जब आप टू का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा, तो one plus one plus two D upon one minus one minus two D plus one mine plus one minus three D upon यहाँ पे कितना हो जाएगा बेटा, one minus one plus three D. अब देखिए क्या होगा, टू प्लस टू डी, ये वन से वन कैंसिल, टू से टू भी कैंसिल, तो one plus D upon minus का डी ऐसा आ गया। एंड यहां पर कितना आ गया, two minus three D upon ये कैंसिल, तो केवल थ्री डी, राइट। अब मैं इसका एलसीएम ले लेता हूं, तो अब थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि क्वेश्चन का अप्रोच ही ऐसा है। तो अब बताओ क्या होगा, जब मैं इसका थोड़ा सा एलसीएम लूंगा तो ये चाहो तो थ्री का डिवाइड भी कर सकते हो, तो ऐसा है ये one mine two by three minus D upon D और माइनस का बोलो one plus D upon D, right. Three का ऊपर नीचे डिवाइड कर दिया तो एलसीएम सेम आ गया, तो two by three minus D minus one minus one minus D upon D, right. तो ये एक तरह से हो गया बेटा वन बाय थ्री, नहीं माइनस का देखिए माइनस का वन बाय थ्री माइनस का टू डी बाय डी। हमारे पास डी का रिजल्ट है, वो डी का रिजल्ट यहां रख देंगे तो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अब इसको आप अलग अलग डिवाइड करेंगे तो minus one upon three D minus two upon two केवल। अब डी का जो वैल्यू है वो रख दीजिए, तो आपने जब डी का वैल्यू रखा होगा तो माइनस वन बाय थ्री और डी वन अपॉन रखोगे तो एक तो प्लस हो जाएगा और ये ऊपर आ जाएगा वन ट्वेंटी सिक्स माइनस का टू, इसको कैंसिल करिए बेटा, four and two forty two minus two and this equal to forty. तो correct answer will be forty. तो इस क्वेश्चन को दो तीन तरीके हो सकते थे, एक कि आप H1 और H20 की ही प्रॉपर वैल्यू निकाल के पुट कर सकते थे, एक जो मैंने बताया तरीका उससे भी आप कर सकते थे, बट थोड़ा सा कैलकुलेशन पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन था लेंदी, तो केयरफुली करिए, नहीं तो कैलकुलेशन मिस्टेक हो सकती थी। नोट कर लीजिए।